सद्‌गुरु जी प्रणाम। हम पिछले तेईस सालों से संगीत बनाते आ रहे हैं, शंकर एहसान लॉय के रूप में। एक चीज जो मुझे हमेशा आश्चर्यचकित करती है, वो है तीन का कॉन्सेप्ट। मुझे कई पहलुओं में तीन अंक का संबंध दिखाई देता है, जैसे न्यूट्रॉन, प्रोटॉन, इलेक्ट्रॉन, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, और हम तीनों मिलकर संगीत बना रहे हैं। तो तीन का क्या संदर्भ है? तीन का महत्व और तीन का क्या प्रभाव है?
नमस्कारम शंकर एहसान लॉय के त्रिमूर्ति को। तो त्रिमूर्ति हैं, त्रिनेत्र, त्रिशूल, त्रिकाल भी हैं। ये सभी चीजें मानव जीवन के बुनियादी अनुभव से हुए हमारे नजरिए का विकास है। सारा इंसानी अनुभव इन तीन चीजों में निहित है। हमारी याददाश्त अतीत से जुड़ी है, जिसे भूतकाल कहते हैं। हमारा अनुभव हमेशा वर्तमान यानी अभी में होता है, और हमारी कल्पनाएँ और आकांक्षाएँ हमेशा भविष्य की होती हैं। तो इंसान के जीवन का अनुभव मूल रूप से घटित होता है याददाश्त, अनुभव और कल्पना के बीच। इसके आधार पर इन तीन अनुभवों से पैदा होने वाले कई पहलुओं को हमारी संस्कृति में तीन का रूप और आकार दिया गया, जैसे त्रिनेत्र, त्रिकाल, त्रिशूल और और आप लोगों की त्रिमूर्ति। तो इस आधार को समझने की जरूरत है कि ये तीनों आयाम वर्तमान में मौजूद हैं। ये सारा अतीत और भविष्य असल में अभी मौजूद है, क्योंकि अभी ही आप याद कर सकते हैं, अभी ही आप कल्पना कर सकते हैं। दुनिया में आजकल ये शिक्षाएँ बहुत प्रचलित हैं, खास तौर पर अमेरिका में, मगर मेरे ख्याल से ये भारत के पश्चिमी तट पर भी पहुँच चुकी हैं। लोग कहते रहते हैं, इस पल में रहो, इस पल में रहो। वो वर्तमान की पूजा करते हैं, मगर मुझे समझ नहीं आता कि कोई आपको इस पल में रहने के लिए क्यों कह रहा है, क्योंकि आप कहीं और हो ही नहीं सकते। आप और कहाँ हो सकते हैं? क्या कोई मुझे दिखा सकता है कि वो इस पल के सिवा और कहाँ हो सकते हैं? तो हमारी जड़ें वैसे भी वर्तमान में हैं, मगर हमारी यादें अतीत के बारे में हैं, हमारी कल्पनाएँ और आकांक्षाएँ भविष्य के बारे में हैं। तो जो लोग केवल आज की पूजा करते हैं, केवल वर्तमान की पूजा करने वाले लोग आपसे कह रहे हैं कि सिर्फ इसी पल में रहो, अतीत के बारे में मत सोचो, भविष्य के बारे में मत सोचो। लाखों साल लगे हैं इस स्तर की दिमागी क्षमता लाने में, दिमाग को इस तरह विकसित करने में कि आपके पास क्षमता हो एक स्पष्ट याददाश्त और शानदार कल्पना करने के लिए। लाखों सालों के विकास के बाद ऐसा हुआ। मगर आज कोई आपसे कह रहा है कि वो सब छोड़कर एक केंचुए की तरह हो जाओ।
I have nothing against earthworm, it's a very eco-friendly creature.
मुझे केंचुए से कोई परेशानी नहीं है, वो बहुत इको फ्रेंडली जीव है, मगर विकास का जो काम हुआ है हमारी दिमागी क्षमता को इस स्तर तक लाने के लिए, उसे किसी मामूली सिद्धांत के लिए नहीं छोड़ना चाहिए। लोगों के ऐसा कहने की वजह यह है कि लोगों के दुख के दो आधार सिर्फ यही हैं। लोग दस साल पहले हुई किसी चीज से दुखी हो सकते हैं, जो चीज शायद परसों हो, लोग उसका दुख अभी से कर सकते हैं, यानी उन्हें जीवन से कोई परेशानी नहीं है, वो अपनी याददाश्त और अपनी कल्पना से परेशान हैं। दो सबसे शानदार क्षमताएं जो इंसान के पास हैं, स्पष्ट याददाश्त और शानदार कल्पना की ये दो क्षमताएं ही हमें हर दूसरे जीवों से अलग करती हैं। इसे वो छोड़ना चाहते हैं क्योंकि वो नहीं जानते कि अपने विचार और भावनाओं को कैसे संभालें। अगर आप खुशी-खुशी याद कर सकते हैं और बहुत ही उल्लास तथा उत्साह के साथ चीजों की कल्पना कर सकते हैं, तो आप उसे छोड़ना क्यों चाहेंगे?
Great exuberance and ecstasy imagine things, why would you want to surrender that?
बात बस ये है कि आपकी यादें और कल्पनाएं मजबूरन हो गई हैं और वो आपके लिए दुनिया भर का दुख पैदा कर रही हैं।
It is just that your memory and your imaginations have become and they're creating a world of misery. So people are talking about how to forget the past, how to not think about the
इसलिए लोग बात करते हैं कि अतीत को कैसे भूलें, भविष्य के बारे में कैसे न सोचें।
human life.
ये इंसानी जीवन को चलाने का तरीका नहीं है।
Very important, all these trikalas are there, three dimensions Trishulas are there, and Trinetras are there, the three dimensions of seeing life and experiencing life are there, and we are very glad the Trimurtis of Shankar, Ehsaan and Loy are there.
ये बहुत महत्वपूर्ण है कि ये तीनों काल यानी त्रिकाल मौजूद हों, तीनों आयाम मौजूद हों, त्रिशूल हो, त्रिनेत्र हों, जीवन को देखने और अनुभव करने के ये तीन आयाम मौजूद हों। और हमें खुशी है कि शंकर, एहसान और लॉय की त्रिमूर्ति भी मौजूद है। कृपया कुछ बढ़िया संगीत बनाइए और हम त्रिमूर्ति का जश्न मनाएंगे।
Please make some wonderful music and celebrate the Trimurtis.